सम्मान के प्रतीक मान लिया हमने किसको? जीन्स को, और वो भी फटी हुई जीन्स को।
हमारी संस्कृति पर जीन्स का आक्रमण हो चुका है। फटी हुई जीन्स भी हमारे संस्कारों को घायल कर रही है।
जब और ऊपर देखा तो घुटने फटे थे, हाथ देखे तो कई कड़े थे।
ये सज्जन अब हमारे मुख्यमंत्री हैं।
हमारे देश में अभी एक कंट्रोवर्सी ख़त्म नहीं होती कि दूसरी शुरू हो जाती है और मीडिया को भी इससे डिबेट का मुद्दा मिल जाता है। जिस कंट्रोवर्सी की बात आज हम इस वीडियो में करेंगे वह है फटी जीन्स का मुद्दा, जो इस समय काफ़ी सुर्खियों में है। पंद्रह मार्च दिन मंगलवार को एक कार्यक्रम के दौरान उत्तराखंड के मुख्यमंत्री Tirath Singh Rawat ने कहा था, संस्कारों के अभाव में युवा अजीबोगरीब फैशन करने लगे हैं और घुटनों पर फटी जीन्स पहनकर खुद को बड़े बाप का बेटा समझते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसे फैशन में लड़कियां भी पीछे नहीं हैं। उन्होंने इस संबंध में एक घटना का भी उल्लेख किया। आप खुद ही सुन लीजिए वह क्या कह रहे हैं।
तो मेरे पड़ोस में बगल में एक बहन जी बैठी थी और बहन जी बैठी थी तो बातचीत हुई, स्वाभाविक के बगल में बैठी हैं, लेकिन मैंने जब उनकी तरफ देखा तो नीचे गमबूट थे, जब और ऊपर देखा तो घुटने फटे थे, हाथ देखे तो कई कड़े थे, लेकिन जब ये घुटने देखे बच्चे दो साथ में उनके थे। मैं कहा बहन जी कहाँ जाना है? दिल्ली जाना है। हस्बैंड कहाँ है? जे एन यू में प्रोफेसर हैं। तो मैं क्या करती हूँ? मैं एक एन जी ओ चलाती हूँ। एन जी ओ चलाती हैं, घुटने फटे दिखते हैं, समाज के बीच में जाती हो, बच्चे साथ में हैं, क्या संस्कार दोगे? तो युवतियां भी भाग रही हैं उस होड़ में, उस दौड़ में।
मुख्यमंत्री Tirath Singh Rawat के इस बयान के बाद महिलाएं लगातार फटी जीन्स पहनकर फोटो डालकर अपना विरोध दर्ज कर रही हैं। कुछ महिलाओं ने अपनी फोटो पोस्ट कर कर लिखा, hell yeah, hashtag ripped jeans. Priyanka Gandhi ने भी अपने Twitter पर आर एस एस की कुछ फोटोज शेयर की और लिखा, oh my god, their knees are showing, hashtag ripped jeans Twitter. Twitter user Aarti ने लिखा और अपनी एक फोटो भी शेयर की, it's not about our choices of clothes, it's about your mentality, hashtag ripped jeans Twitter. इस मुद्दे पर अधिक जानकारी एन डी टी वी के वरिष्ठ पत्रकार रवीश कुमार ने अपने शो प्राइम टाइम में दी और सरकार पर तंज भी कसा।
धूप, कपूर, फूल, अगरबत्ती हो तो प्राइम टाइम देखते समय जला लीजिए। हवन कुंड से आती सुगंध के साथ हम जीन्स और जीन की बात करने जा रहे हैं। यह कोई सामान्य चर्चा नहीं है। आपका ध्यान विषय वस्तु पर केंद्रित रहे, इसलिए वातावरण का निर्माण आवश्यक है। हमारी संस्कृति पर जीन्स का आक्रमण हो चुका है। फटी हुई जीन्स भी हमारे संस्कारों को घायल कर रही है। यह कैसा कपड़ा है जो खुद कटा छटा होकर घायल अवस्था में भी संस्कारों के भारतीय समुच्चय को मूर्छित कर रहा है। कलयुग में हम जितना कलयुग से नहीं डरते उतना जीन्स युग से डरने लगे।
समय समय पर संतों और मुख्यमंत्रियों और अन्य नेताओं ने जीन्स को लेकर विशद विवेचना प्रस्तुत की है। जीन्स ना फटे तो चिंता, ना धुले तो चिंता, और कहीं से कटी फटी हो तो राष्ट्र चिंता। हमारे राजनेताओं की सतर्क निगाहों ने एक पल भी जीन्स की पहरेदारी में कमी नहीं की है। कपड़े के आर पार देखने की लालसा का संबंध कपड़े से नहीं होता है, नजर से होता है।
Tirath Singh Rawat का ये कोई पहला बयान नहीं है जो विवाद का विषय बना है। इससे पहले भी एक बयान उन्होंने मोदी जी को लेकर दिया था, जो कि काफ़ी चर्चा का विषय बना हुआ था। एक कार्यक्रम में रावत ने कहा, पहले के समय भगवान राम ने समाज के लिए अच्छा काम किया था और इसलिए लोग उन्हें भगवान मानने लगे थे। इसी तरह भविष्य हमारे प्यारे प्रधानमंत्री के साथ भी ऐसा ही होगा। तीरथ सिंह के मुताबिक भगवान राम और कृष्ण की तरह लोग मोदी को भगवान मानेंगे। Tirath Singh Rawat मुख्यमंत्री बनने के बाद से ही ऐसे बयान दे रहे हैं। वरिष्ठ पत्रकार अभिसार शर्मा ने उनकी सोच को लेकर सवाल खड़े किए और देश में असल समस्याओं की तरफ ध्यान देने को कहा।
मैं आपसे जानना चाहता हूं दोस्तों, अगर किसी की जीन्स घुटनों में फटी भी हो और अगर आप ट्रेन में, प्लेन में बैठे हो और कोई सज्जन लगातार आपकी बहन, आपकी पत्नी को घूर रहा हो, आपकी वाइफ को घूर रहा हो, तो कैसा लगेगा आपको? यह सज्जन अब हमारे मुख्यमंत्री हैं। और मैं आपको बतला दूं, अगर यह संस्कारी काम ना होता ना तो रामदेव पतंजलि ने जीन्स भी जो है वो बेच रही है। और रामदेव ने एक इंटरव्यू में कहा था मेरी दोस्त नेहा पंत को कि देखिए हम जीन्स लेकर आए हैं और ये जीन्स फटी हुई जीन्स भी हम बेचते हैं जो आजकल फैशन में है। तो Tirath Singh Rawat जी जरा रामदेव जी से ही बात कर लीजिए। औरतों को इस तरह से घूरना प्लेन या ट्रेन के अंदर, इससे बेहतर है कि आप रामदेव से बात कर लें कि वो क्यों बेच रहे हैं, क्योंकि रामदेव भी तो उत्तराखंड के हैं ना। पतंजलि की जो पूरी प्रयोगशाला है वो तो उत्तराखंड की है।
Tirath Singh Rawat से पहले फटी जीन्स पर बाबा रामदेव भी काफ़ी सवाल उठाया करते थे। उन्होंने अपने एक प्रोग्राम में जीन्स का जिक्र किया और फटी जीन्स के बारे में भी बोला था।
सम्मान के प्रतीक मान लिया हमने किसको? जीन्स को, और वो भी फटी हुई जीन्स को। जो फटी हुई जीन्स पहने ना वो ज्यादा सभ्य बोला जाता है। मैंने पहले पहले देखा तो मैंने ऐसे ही किसी से पूछा, मैंने कहा भैया आपके पास पैसा नहीं है तो मैं दे दूंगा, फटी हुई क्यों पहन रखी है? तो बोले बाबा जी मेरे पास ज्यादा पैसा इसलिए पहन रखी है। और मैंने कहा फिर कैसे? बोले ये तो स्पेशल डिजाइन है, यहां से फटी हो, यहां से फटी हो, यहां से फटी हो।
पर बाद में क्या देखने को मिला, बाबा रामदेव खुद ही जीन्स बेचते नजर आए, जिसमें फटी जीन्स भी मौजूद थी।
जीन्स मैं देख रही हूँ, मतलब हाँ अब ये लिफिट की, हाँ अच्छा, श्रेडेड जीन्स जिसको कहते हैं, वो आजकल फैशन में है ना।
लीव फिट की, अब ये फटी हुई भी है, लीव फिट की फटी हुई जीन्स थोड़ी फाड़ रखी है हमने, घिस रखा उसको।
The print के पत्रकार ने इस मुद्दे पर रिपोर्टिंग की और बाबा रामदेव से भी बात की और फटी जीन्स को लेकर उनके विचार जानने की भी कोशिश की।
कि ये जीन्स फटी हुई है पर इतनी भी नहीं फटी हुई कि सब कुछ दिख जाए, तो इसीलिए संस्कारी जीन्स।
हाँ वो <laughs> अभी भी हमने फटी हुई जीन्स रखी है, लेकिन उसमें भारतीयता का ध्यान रखा है।
क्या ध्यान रखा है भारतीयता का
तो जा, जा करके देख ले और पहन ले। जो तेरी फटी हुई है ना, तेरी ज्यादा फटी हुई है, देख ले। <laughs>
सर? पर भारतीयता क्या है, मतलब कितनी फटी होनी चाहिए, कोई रेंज तो नहीं होता ना।
हाँ, इसलिए वो वो मैंने कहा वो वो देख सकते हो आप।
अब ये विवाद कितना लंबा चलेगा ये तो नहीं कह सकते, पर हम उम्मीद करेंगे कि सरकार जीन्स पर ध्यान देने के बजाय देश की जनता की समस्याओं पर ध्यान दे, ताकि देश तरक्की की राह पर बढ़ सके। Punjab today report.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.